हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल और मैं हूँ अफशा तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चट पटी स्पाइसी आलू की कतली तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये तीन आलू हैं तो आलू हमने पहले से ही काट के रखे हुए हैं तो एक आलू मैं आपको काट के दिखा रही हूँ तो एक गोल सरकल में हम कट करेंगे और ना ये पतले कटे होने चाहिए ज़ादा और ना ये ज़ादा मोटे कटे होने चाहिए तो देखे जो आलू छोटे हैं हम उन्हें यूँ छोड़ देंगे और जो बड़े हैं उसे बीच में से दो कर लेंगे तो हमने पेन में एक कप रिफाइंड ओईल दाल के गरम कर लिया है यहे हाफ टेबल स्पून जीरा अजवायन हींग तीनों चीजे इसमें मिक्सें तो अब हम ये ओईल में एड़ कर देंगे गेस फ्लेम लो रखेंगे और इसे चलाएंगे और जब जीरा चटक जाएगा तो इसमें अब हम एड़ करेंगे दो पतली वाली कटी हुई हरी मिर्च हलका सा इसे चलाएंगे हरी मिर्चों को हमें ज्यादा पकाना नहीं है फिर इसमें हम आलू एड़ कर देंगे चलाते हुए इसी ओयल में हम पाँच मिन्ट तक इसे फ्राइ करेंगे फिर हम स्वाद अनुसार नमक एड़ कर देंगे साथ में ही हाफ टी स्पून बराबर हल्दी एड़ कर देंगे चलाते हुए इसे मिक्स कर लेंगे तो देखिए हल्दी का कलर इस पे कितना अच्छा चड़ा है ये एक मीडियम साइस की प्यास है जिसे हमने स्लाइस में कट किया हुआ है तो इसमें एड़ कर देंगे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे तो दो तीन मिनट हम प्यास को आलो के साथ पकाएंगे फिर उसके बाद हम एड़ करेंगे टमाटर ये तीन स्मॉल साइस के चॉप होवे टिमाटर हैं तो साथी में ये एड़ कर देंगे इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे आलो गलाने के लिए हाफ कफ पानी एड़ कर देंगे चलाते हुए इसे मिक्स कर लेंगे पानी हमने ज्यादा एड़ नहीं करना बस उतना एड़ करना है कि जितने में हमारे आलू गल जाए अब इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे जब तक पकाएंगे जब तक ये आलू गल न जाए और पानी ड्राइ न हो जाए तो देखिए इसे पकते पकते 10 मिन्ट हो गए हैं तो अब हम इसे चला देंगे और आलू की साइड्स चेंज कर देंगे ताके आलू हम दोनो साइड्स से बराबर से पक जाएं तो अब हम इसे कवर करके 10-15 मिल्टी से और पकाएंगे और बीच में एक दो बार चला देंगे तो दिखिए उसके बाद हम इसे खुल के चेक कर लेंगे तो आलू पूरे तरीके से कुख हो गए है तो अब इसमें हम एड़ करेंगे हाफ टेबल स्पून गरब मसाला एक मुठी बराबर हरा धनिया एक मोटी वाली कटी हुई हरी मिर्च थोड़ी जूलियन कट अद्रक तो इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे तो देखिए इसका पानी भी ड्राइ हो गया है इसमें ज्यादा पानी नहीं जाता बस इतना ही जाता है कि आलू गल जाएं तो इस स्टेज पे गैस आफ कर देंगे तो हमारी चट पटी स्पाइसी आलू की कतली बनके तयार है आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं फुलके के साथ भी खा सकते हैं ये टेस्टी भी बनती है और इसमें एक जबरदस्त फ्लेवर होता है अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सबस्क्राइब करें फैमली और फ्रेंड्स में शेयर करें अब हम मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ आला हाफीज